आधी रात से GST लागू हो गया है। GST लागू होने के बाद देश को अनगिनत टैक्स से आजादी मिल गई है। खाने पीने की चीजों पर टैक्स कम हुए हैं तो कई चीजों पर टैक्स बढ़ भी गए हैं। अब चार तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। क्या कुछ असर पड़ेगा, हर कोई जानना चाहता है। कुछ चीजें महँगी हुई हैं, एक आसान टैक्स के तौर पर इसे देखा जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कहा था कि ये एक अच्छा टैक्स है, गुड एंड सिंपल टैक्स, यानी कि जो तमाम राज्यों में अलग-अलग टैक्स लगाए जाते थे, कई तरीके के टैक्स होते थे, उससे लोगों को आज़ादी मिल गई है। अब हर चीज़ पर एक जैसा टैक्स पूरे देश में लगेगा। कुछ चीज़ों को इसके दायरे से बाहर रखा गया है, जिसमें पेट्रोल और डीजल भी शामिल है, लेकिन ज़्यादातर चीज़ें इसके दायरे में आती हैं। तो नई तारीख जो है 1 जुलाई जो है ये GST का दिन लेकर आई है और GST पूरे देश में लागू हो गया है। GST लागू होने के बाद स्टोर से खरीदारी पर क्या कुछ असर पड़ रहा है, इसके बारे में हमारे सहयोगी सैयद आमिर हुसैन दिल्ली से जानकारी दे रहे हैं।
गुड्स और सर्विस टैक्स अब लागू हो चुका है और आज से टैक्सेशन प्रणाली बदल चुकी है। हम इस समय आ चुके हैं एक डिपार्टमेंटल स्टोर में, जहाँ पर तमाम चीजें आप खरीदने के लिए आते हैं, जूते, चप्पल, खाने के लिए सामान, तमाम ऐसे बिस्किट हो गए, आटा हो गया, दाल हो गई, चावल हो गए, तमाम ऐसे आइटम जो आपकी रोजमर्रा की जिंदगी से जुड़े हुए हैं। ऐसे में क्या फर्क पड़ेगा और किस तरह से बिल लिए जा रहे हैं आपसे, और बिल क्या GST में आ रहे हैं या अभी भी टिन नंबर के आधार पर बिल दिए जा रहे हैं? क्या वैट सिस्टम ही अभी लागू है या फिर GST से लोगों को बिल मिल रहा है? क्योंकि फर्क पड़ेगा, क्योंकि उससे रेट पे फर्क पड़ेगा और रेट पे फर्क पड़ेगा तो आप का घाटा होगा या नुकसान होगा या फायदा होगा, ये भी सब देखना होगा। तो कुल मिलाकर के जो तमाम चीजें एग्जेम्प्ट की गई हैं उसमें मैं आपको बता दूँ, खाने पीने की ज्यादातर चीजें जो हैं वो एग्जेम्प्ट कर दी गई हैं, यानी कि उनको टैक्स के दायरे से बाहर रखा गया है, जीरो प्रतिशत टैक्स के दायरे में है। जैसे अगर आटे की बात करें आप, तो आटा जो है वो अब आपको जीरो परसेंट टैक्स के दायरे में आएगा, वो मतलब उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। इसके साथ में चावल हो गया, दाल हो गई और सब्जियां हो गई, ब्रेड हो गया, ऐसी तमाम चीजें जो इस्तेमाल में आती हैं वो अब आपको टैक्स के दायरे में नहीं मिलेंगी, यानी जीरो परसेंट टैक्स उस पर रखा गया है। पैक्ड पैकेट फूड पे पाँच प्रतिशत जो है वो टैक्स रखा गया है, नॉर्मल रखने की कोशिश की गई है, जो पहले बीस-बीस प्रतिशत तक होता था, या फिर पेप्सी जैसी चीजें या फिर कोल्ड ड्रिंक जैसी चीजें जिसपे बीस-बीस प्रतिशत तक वैट लगता था, वो अब जो है पाँच प्रतिशत के दायरे में रहेगा। ऐसे पैकेज टू फूड जो है उन पे पाँच प्रतिशत तक रहेगा। और दूसरा ये कि जो वेजिटेबल्स हैं खास तौर पे, वेजिटेबल्स पर भी काफ़ी असर पड़ेगा। अगर वेजिटेबल्स पैकेज नहीं होते तो ज़ीरो परसेंट के दायरे में रहेंगी और इसके साथ में बेसन हो गया, तमाम ऐसे आइटम जो खाने पीने से जुड़े हुए हैं वो बेसिकली एग्जाम्प्ट रहेंगी। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि महंगी हो जाएंगी, यानी कि आपको ड्राई फ्रूट्स जो हैं वो थोड़ा सा आपको महंगे मिलेंगे, यानी कि उस पर टैक्स जो है वो बढ़ा दिया गया है। ड्राई फ्रूट्स पर कर, करीब अठारह फीसदी तक जो है वो टैक्स जो है उस पर लगेगा, उससे करीब करीब छः परसेंट जो है वो बढ़ जाएगा, यानी पैकेज फूड पे। लेकिन बिल किस तरह से निकल रहे हैं डिपार्टमेंटल स्टोर पे वो भी जानने की कोशिश कर लेते हैं।
अभी क्या है कि GST पे हर नॉलेज अभी पूरा नॉलेज नहीं है, ठीक है ना, कि क्या रेट है, कैसे क्या है, क्योंकि आ, जो सप्लायर हमें प्रोवाइड कर रहे थे, कल तक जो माल आया है हमारे पास वो तीन नंबर के बेस पे आया, तो वे बैट के ही बेस पे आया है, ठीक है ना, अभी GST के बेस पे नहीं आया। तो GST के बेस पे हम लोग आज से नंबर प्रोवाइड स्टार्ट किया है कि भाई GST नंबर ये है मेरा, अब इस पर आप माल भेजो।
लग्जरी आइटम जो है वो महंगे हो गए हैं, अट्ठाईस फीसदी तक पहुंच चुके हैं लग्जरी आइटम। इसलिए पाँच प्रतिशत से बारह प्रतिशत से अट्ठारह प्रतिशत से और अट्ठाईस प्रतिशत के बीच में GST जो है वो रखा गया है। डिपार्टमेंटल स्टोर में अगर हम बात करें मिल्क की, मिल्क में थोड़ा सा आपको राहत मिलेगी क्योंकि मिल्क जो है वो आपको थोड़ा आ, स, आ, उस पर GST जो है लागू नहीं है। ऐसे तमाम फूड प्रोडक्ट्स पे GST लागू नहीं है, लेकिन जो लग्जरी आइटम है या फिर तमाम ऐसे पैकेज्ड फूड हैं जो ऐसे दायरे में आते हैं जो कि महंगे हैं, उन पर थोड़ा असर पड़ता हुआ दिखाई देगा। वीडियो जर्नलिस्ट राकेश रावत के साथ सैयद आमिर हुसैन, न्यूज़ नेशन, दिल्ली।